नमस्कार, मैं हूं महक शर्मा और इस वक्त आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं Haryana के Karnal के Kalpana Chawla medical college and hospital के मर्चरी हाउस के बाहर से, जहां पर आप देख सकते हैं कुछ लोग यहां पर मौजूद हैं। एक दुखद घटना हुई है कल Karnal के सदर बाजार में सुबह सुबह साढ़े आठ बजे का समय है, जहां पर बताया जा रहा है कि एक व्यक्ति की मौत हो गई है क्योंकि वो दिहाड़ी मजदूरी करने वाला व्यक्ति था और जब जिस तरीके से डाले से ट्रॉली से ईंटें जो है उतारी जाती हैं, चढ़ाई जाती हैं, तो पीछे का जब डाला होता है उसको खोला गया, ढक्कन खोला गया, तो वो ढक्कन खोलते समय ही जो है उसकी छाती पर आकर वो ईंटें लग जाती हैं, वो डाला लग जाता है, वो ढक्कन लग जाता है, जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा हादसा यहाँ पर हो जाता है। कुछ लोग यहाँ पर मौजूद हैं, पूरा का पूरा मामला क्या है वो फिर से एक बार इनसे जान लेते हैं कि क्या ये जानकारी देना चाहते हैं। सर, क्या नाम है आपका, क्या कुछ जानकारी देना चाहेंगे?
मैं रामपाल हूँ जी, उनका सोमनाथ का रिलेटिव हूँ और हमें मतलब कि हम काम ओसवाल पंप में काम कर रहे हैं कि भाई वहाँ हमारे पास मैसेज गया भाई ऐसे ऐसे करके आपके वहाँ बंदे के मतलब कि ऐसे ऐसे एक्सीडेंट हो गया।
हम्म।
जब हमने वहाँ मौके पर जाकर देखा वो ट्रैक्टर से कि भाई मतलब कि जो ट्रैक्टर था वो बैक कर रहा था, उस ट्रैक्टर काम कर रहे थे वो जो, और वो उसने डाला खोला हुआ था, पीछे दीवार थी, वो डाला जैसे बैक करते समय उसने वो डाला छाती पे आ पड़ा पीछे दीवार में, और उधर डाले से उसकी मतलब छाती टूटने के कारण से मौत हो गई मौके पर।
हम्म। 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 क्या नाम था व्यक्ति का?
सोमपाल जी।
सोमपाल, कहाँ के रहने वाले थे, क्या काम करते थे?
ग्राउंड ग्राउंडा थे जी और भट्ठा लेबर का काम करते थे ईंटों का।
हम्म, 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 हम्म। तो परिवार में कौन-कौन है सोमनाथ के?
सोमनाथ में उनके दो बेटे हैं, दो लड़कियां हैं जी, और बीपीएल परिवार से संबंधित हैं जी, दिहाड़ी मजदूरी वाले आदमी हैं, गरीब आदमी है वो।
हम्म, हम्म, हम्म। तो मौके पर ही मौत हो गई थी?
हाँ, मौके पर ही हो गई जी, मतलब कि पाँच दस पंद्रह बीस मिनट के बाद में जैसे निकाला निकूला है उन्होंने।
हम्म, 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 हम्म। तो वजह जो रही वो दीवार और ट्रॉली के बीच में जो डाला लगा उसकी वजह से?
हाँ, ट्रैक नहीं, ट्रैक्टर ड्राइवर की लापरवाही के कारण से उन्होंने एकदम से बैक किया।
हम्म, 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 हम्म। तो कुछ कार्रवाई आप चाहते हैं अब?
नहीं, वो तो जो कानून प्रशासन करेगा जी वो है। हम तो ये चाहते हैं कि अभी मजदूर आदमी है वो बीपीएल से है कि भी उनकी थोड़ी कुछ इस बारे में मदद की जाए सरकार की तरफ।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। तो शिकायत आप लोगों ने कहाँ पर दी है पूरे हादसा होने के बाद?
सिटी थाना पुलिस, Karnal सिटी थाना में।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। तो पुलिस के द्वारा क्या कुछ बताया गया है आप लोगों को? क्या कार्रवाई अब तक की गई है?
उन्होंने ये कहा अभी ट्रैक्टर वाले को ड्राइवर को ट्रैक्टर को अरेस्ट कर लेंगे, मतलब कि अभी पता नहीं हमने तो सर भाई वो किया कि ना किया अरेस्ट, लेकिन हम तो हम अपने ये जो परिजन है हमारा इसके उसमें शोक में व्याकुल में बैठे हैं, कहाँ भी उसकी लाश अभी तक भी दर्शन नहीं हुए कहाँ दोबारा से कल के।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, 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 हम्म। तो घर में दो बेटे हैं।
हाँ, दो बेटे हैं जी, दो बेटियां हैं, गरीब परिवार से है जी।
हम्म, हम्म, हम्म। तो देखिए घर में जी, घर में दो बेटे हैं, दो बेटियां हैं, गरीब परिवार से हैं, बीपीएल परिवार से हैं। मौके पर ही जो सोमनाथ हैं उनकी मौत हो चुकी है।
जो ट्रॉली वाला था, जो ट्रैक्टर चला रहा था, ट्रॉली चलाने वाला था, उसकी कहीं ना कहीं लापरवाही की वजह से ये पूरा का पूरा हादसा होता है। बैक वो कर रहा था, पीछे जो थी दीवार थी, डाला खोलते समय वो डाला पूरा का पूरा उनकी छाती पर लग जाता है और छाती टूटने की वजह से मौके पर ही सोमनाथ की मौत हो जाती है। क्या उम्र है उनकी लगभग?
पचास साल है जी लगभग।
पचास साल की उम्र है सोमनाथ की, घरोंडा के वो रहने वाले हैं। दो बेटे घर में हैं, दो बेटियां घर में हैं। आ, सभी के सभी कुंवारे हैं अभी या फिर शादीशुदा हैं?
बक, दो बेटियां की शादी की है जी, दो बेटे हैं, अनमैरिड ही समझ लो जी सारे।
हम्म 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 हम्म। देखिए दो बेटे अभी कुंवारे हैं, दो बेटियों की हालांकि शादी जो है हो चुकी है, बीपीएल परिवार से हैं। परिवार पर क्या कुछ गुजर रही होगी वो आप समझ सकते हैं, क्योंकि मौके पर ही मौत जो है हो चुकी है। पचास साल की उम्र बताई जा रही है। सर आपका क्या नाम है, क्या लगते हैं आप सोमनाथ के?
मेरा नाम सुमेर है, मेरे चाचा जी लगते हैं वो।
जी। क्या जानकारी आपको मिली थी, किस वक्त आपको जानकारी मिली थी?
मेरे को मेरे को एक बजे जानकारी मिली थी, मैं अपनी गुड़िया को लेकर बाहर गया ट्रीटमेंट के लिए बाहर गया हुआ था, वहाँ से तुरंत मैसेज मिलते मैं तुरंत आने की कोशिश की।
हम्म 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 हम्म
उन्होंने यहाँ पे पता लगाई पोस्टमार्टम के लिए Karnal कल्पना चावला में आए हुए हैं और उसके तहत हमें, हम सोच रहे थे कि हमें पोस्टमार्टम के बाद तुरंत ही हमारा शव को वापस मिल जाए।
हम्म हम्म
कहना उन्होंने फिर रात गुजारने गुजार दी जी।
हम्म। तो कुछ मुआवजे वगैरह के लिए भी आप मांग करना चाहेंगे या कुछ?
हम तो ये चाहते हैं एक गरीब परिवार है, उनके लिए कुछ सुनिश्चित किया जाए, क्योंकि भट्टा कहीं जो जो उसका संचालक है, चलाने वाला है, वो उसके पास सर्विस करता था, वो अब कहते हैं कि यहाँ पे कोई मजदूर दिहाड़ी के लिए आता था जी।
हम्म हम्म हम्म। तो Karnal के डीसी हैं निशांत कुमार यादव, उनसे कोई आर्थिक सहायता के लिए कोई अपील करना चाहेंगे?
अपील तो करना चाहेंगे जी।
बस यही चाहते हैं जी कि चरण करना चाहेंगे जी, बिल्कुल जी।
जी
हम्म हम्म हम्म। क्योंकि देखिए जो सोमनाथ हैं, दो बेटियां उनकी हालांकि ब्याही हुई हैं, उनकी शादी जो है हो चुकी है, लेकिन घर में दो बेटे हैं अभी कुंवारे हैं। आ, कुछ कामकाज करते हैं उनके बेटे?
अभी छोटी उम्र के हैं जी,
छोटी उम्र के हैं जी वो कम।
हम्म हम्म हम्म।
ज़्यादा नहीं है।
तो बेटियां बड़ी थी, बेटे छोटे थे।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
हम्म। तो देखिए बेटे जो है अभी पैरों पर खड़े नहीं हुए, स्टैंड नहीं हुए, सेटल नहीं हुए और जो है जो उनके पिता है सोमनाथ, वो कल अपना दम तोड़ चुके हैं। पचास साल की मात्र उनकी अभी उम्र थी और एक लापरवाही के चलते उन्होंने अपनी जान गंवा दी। और जहां पर वो काम करते थे उनके द्वारा हालांकि अभी यही जानकारी मिल रही है कि वो दिहाड़ी मजदूरी यहां पर किया करते थे, तो शायद अभी ऐसा कोई मुआवजे की बात निकलकर सामने नहीं आती है। लेकिन जो यहाँ पर उनके रिश्तेदार भी हैं, क्योंकि उनके भतीजा भी यहाँ पर हैं, तो उनके द्वारा यही बताया गया है कि बीपीएल परिवार से वो संबंध रखते हैं, बीपीएल परिवार हैं और आर्थिक कहीं ना कहीं उनको सहायता की अभी ज़रूरत है। तो Karnal के डीसी हैं निशांत कुमार यादव, उनसे भी अपील करते हुए ये लोग नज़र आ रहे हैं कि जो भी आर्थिक सहायता बनती हो वो ज़रूर इनके परिवार को दी जाए, क्योंकि बेटे अभी छोटे हैं, वो कामकाज अभी नहीं करते हैं। तो आप सभी लोगों से यही अपील रहेगी कि साथ के साथ इस खबर को जितना ज़्यादा हो सके शेयर ज़रूर करें। आप देख रहे हैं IBN24, मैं हूं आप सभी के साथ महक शर्मा, अपने सहयोगी रिंकू कौशिक के साथ। Haryana के Karnal के Kalpana Chawla medical college and hospital के मर्चरी हाउस के बाहर की ये तस्वीरें और इन तस्वीरों को जितना ज़्यादा हो सके शेयर ज़रूर करते रहें। धन्यवाद।